हेलो फ्रेंड्स, मैं कुसुम JSR होममेड recipe में आप सबका स्वागत है। और आप खाटू श्याम जी के जा रहे हो तो ये वाला भोग ज़रूर से बना कर ले जाइए, उनको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी है और फ्रेंड्स यूनिक है, आप ट्राई करके देखिए। तो बनाते फिर बिना रुके हुए। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने 400 ग्राम बेसन लिया है और 600 ग्राम यहाँ पर मैंने आटा लिया है। जो गेहूँ का आटा होता है ना, अपन नॉर्मल घर में लेते वही आटा लिया है। और 100 ग्राम यहाँ पर सूजी ली है और तीनों को अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और फिर यहाँ पर मैंने लिया 150 ग्राम घी। तो फ्रेंड्स घी आप जितना बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो मैंने सारा घी लिया है 150 ग्राम इसमें और अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अच्छे से दोनों हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छा से आटे में मिक्स हो जाए घी हमारा। और इस तरीके का होना चाहिए, ये देखिए एकदम मुट्ठी से बनने चाहिए इस तरीके से। तो बस एकदम परफेक्ट है घी। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छा से इसे आटे को लगा लेते हैं। तो जिस तरीके से अपन घर में नॉर्मल आटा नहीं लगाते रोटी बनाने के लिए, उसे थोड़ा सा है ना इसे टाइट लगाएंगे, बस हल्का सा टाइट। ये देखिए अब इसे ढक कर रख देते हैं। तो एक कढ़ाई को हमने गैस पे रखा है और यहाँ पर मैंने श्वेता घी लिया। आपको जो भी पसंद हो घी, वो नॉर्मल घी आप कोई भी मतलब कंपनी का जो भी आपको घी पसंद हो वो ले सकते हो। तो घी को मैंने गर्म होने रख दिया है और आटे को थोड़ा सा हल्का सा बस यूं ही मसल लेते हैं, वैसे सॉफ्ट आटा हमारा अच्छा सा। और फिर यहाँ पर मैंने अच्छे से आटे को लगाकर थोड़ा सा आटा मैंने लास्ट तक लगा दिया है, ये गणेश जी का होता है ताकि बरकत अच्छी हो। और फिर इसमें से थोड़ा थोड़ा आटा लेकर और इस तरीके से मुठ्ठियाँ बनाएंगे, इस तरीके से एकदम पतले से, ज़्यादा मोटे बिल्कुल नहीं बनाएंगे वरना ये अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से सिक जाएंगे। तो घी इतना ही नॉर्मल घी हमारा गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म भी घी नहीं चाहिए, नहीं तो ये बाहर से ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से एकदम कच्चे रह जाएंगे। तो बस एकदम मैंने पहले मीडियम किया, फिर लो, और अब अच्छे से सीखने देते हैं, फ्राई होने देते हैं सॉरी। और अब नीचे से हल्के हल्के मुझे फ्राई होने लगे हैं, ये दिखने लगा है, तो मैंने इसे पलट दिया। ये देखिए नीचे से एकदम ब्राउन होने लगे हैं ना, अब दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन हो गए, इसी तरीके से होने चाहिए। और बस फटाफट निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से अगर आप इन्हें फ्राई करोगे तो ये बिल्कुल भी अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे, अच्छे से सिकेंगे। तो ये मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं और एक आपको तोड़कर दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना अच्छा सा सिका। ये देखिए एकदम अच्छा सा है ना, ये देखिए। तो ये तो हमारा काम हो गया है। अब यहाँ पर मैंने 100 ग्राम बादाम और थोड़ी सी मूंगफली, 100 ग्राम ही 100 ग्राम ही फूल मखाने लिए। तो घी तो हमारा गर्म ही था, तो इसमें ड्राई फ्रूट डालकर अच्छे से कर लेते हैं फ्राई। तो ड्राई फ्रूट्स को फ्रेंड्स जब भी आप गर्म फ्राई करो तो इस तरीके से क्रैक सा पड़ना चाहिए, इस तरीके से। ये देखिए जिस तरीके से बादाम में पड़ रहा है ना, इसी तरीके से, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इससे क्या ब्राउन हो जाते हैं ये, अच्छे तरीके से फ्राई हो जाते हैं, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो फूल मखानों को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया और जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो भी आप ले सकते हो। और अब सारे मुठियों को इस तरीके से बिखेर लेते हैं, मतलब तोड़ लेते हैं, तो मिक्सी को जोर नहीं आएगा, ठंडा अच्छे से हो चुका है ये। तो अब मिक्सी जार में थोड़ा थोड़ा डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं, क्योंकि अच्छा सा ठंडा हो गया है तो अब मिक्सी जार को बिल्कुल जोर नहीं आएगा। आप गरम गरम में अगर इसे ग्राइंड करोगे ना तो मिक्सी जार को बहुत ज़्यादा जोर आएगा और मिक्सी जार मिक्सी जार रुक जाएगा। तो अच्छे से मैंने सारा ग्राइंड कर लिया। अब जो ड्राई फ्रूट्स को अपने फ्राई किया, हल्का सा मैं इसे ग्राइंड कर रही हूँ। आप अगर ग्राइंड नहीं करना चाहते हो तो ऐसे ही डाल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर यहाँ पर मैंने एक साबुत गट लिया नारियल का और उसको छोटे छोटे टुकड़ों में कर कर मिक्सी जार में डालकर उसे भी ग्राइंड कर लेते हैं एकदम बारीक सा। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके का। और आप नारियल का बुरादा भी डाल सकते हो। और फिर यहाँ पर मैंने साढ़े छः सौ ग्राम है ना, और यहाँ पर मैंने देसी खांड ली है जो सेहत के लिए बिल्कुल भी नुकसान नहीं देती, आप मीठा कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गोंद लिया है, जैसे 20-30 ग्राम ही गोंद लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, क्योंकि अगर आपको टेस्ट चाहिए तो आप डाल लो, वरना इसे बिल्कुल अवॉइड कर सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं इसकी। तो ये भी मैंने अच्छे से फुला कर इसमें डाल दिया है और अब अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आपने देखा इतना कुछ है इसके अंदर, तो टेस्ट तो आना ही आना है और खाटू श्याम जी को भी ज़रूर से पसंद आएगा। और जो बचा हुआ घी है ना हमारा, वो भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम घी उसमें डाला था जो मोन दिया था, और ढाई सौ ग्राम इसमें फ्राई किया तब डाला था। तो सारा घी हमारा चार सौ ग्राम हो गया है। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है इस तरीके से। और बस अब फटाफट बना लेते हैं लड्डू। और आपको थोड़ा सा मतलब जोर आ रहा हो ना, वैसे तो देखो प्रसाद बनाने में कोई जोर नहीं आता, बट आ रहा हो तो किसी की हेल्प भी ले सकते हो, वो भी आपके साथ लड्डू बना ले। तो आपने देखा कितना इजी बना है, कितना टेस्टी और कितना हेल्दी है ना। तो है ना खाटू श्याम जी के लिए कितना परफेक्ट भोग है ना। तो ज़रूर से ट्राई कीजिए, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ गाइस शेयर कर दीजिए, ज़रूर से बना कर लीजिए। Thank you so much.